जीवास मीनन कौन कौन से हैं आपके सामने जो बिकल्प हैं तो इन बिकल्प हैं बच्चो कोला भी जीवास मीनन होता है पैट्रोलियम पदार्थ भी जीवास मीनन होते हैं प्राकरते गेस भी जीवास मीनन होती है इसलिए आपका जो आंसर यहां पर करेक्ट होगा वो होगा ये सभी जो बिकल्ब में हैं, ये सभी बच्चों जीवाश में इनन होते हैं, आपका next question है, बाहनों के लिए सबसे कम प्रदूसक इनन है, कम प्रदूसक का मतलब है कम धुँआ निकले, कम प्रदूसक का मतलब क्या है बच्चों, कम धुँआ निकले, अब कम धुँआ किसमें नकलता है यह आपको पता हूँ तो सबसे कम प्रदूसक इनन जो है बच्चो यहाँ पर CNG है क्या है CNG CNG को अपन ऐसे भी लगते हैं CNG compressed natural gas तो बाहनों के लिए सबसे कम प्रदूसक इननन कौन सा है CNG है तो CNG वाले जो बाहन होते हैं इसमें इननने से बहुत कम दूगा निकलता है तो सबसे कम प्रदूसक हुगा इसमें इस दूगा ज्यादा नेकले वो अधिक प्रदूसक माना जायेगा तो अपन ऐसे इसका answer निननना सकते हैं अब आपका कि अक्षय प्राकरतिक संसादन है अक्षय मानें जिसका चैना हो जो खतम ना हो अब यहाँ पर आप देखो जो वायू है हवा है तो जहाँ पर आपने देखा वो पबंच चक्कें लगी है तो आज पबंच चक्कें चल रही है कल क्या बंद हो जाएंगी नहीं होगी तो हवा समाप्त नहीं हो सकती इसलिगी अक्छा प्राक्रतिक संसेदर पूँछा है जिसका प्रीग छ ना हो, माने जो समाप्त ना हो, वो आपको बताना था तो सही आंसर के आपका बायू जबकि एग ना एक दिन कोईला खतम हो जाएगा प्राक्तर तक गर्ष भी खतम हो जाएगी खनिश पदार्थ भी खतम हो जाएगे आपका जो next question है कोईले से प्राप्त उत्पाद है तो कोईले से क्या बनाया जाता है यह आपसे यहाँ पर बच्चों उन्होंने पूछा है तो बच्चों कोईले से कोग प्राप्त करते हैं कोईले से क्या प्राप्त करते हैं कोईले से कोग प्राप्त करते हैं important है ध्यान देना हो अगर एकदम सुद्ध पूचते तो आपका आंसर हीरा सही होता तो कारवन का लगभग सुद्ध रूप आपका कौन सा हो सकता तो यहां पर आप सो सकते हैं तो इसका जो आंसर बच्चो कोक है इसका आंसर जो बच्चो है कोक है कारवन का सुद्ध रूप क्या हो सकता लगबक सुद्धूरूप है एकदम सुद्धूरूप तो जीरा होगा यह भी आपको यहां पर आपको देहां रखना है पूंचा या प्रेक्षा में कारवन का लगबक सुद्धूरूप है तो कोक आपका अंसर करेक्ट है अब बच्चो है आपका बेटा बताईए पैट्रोलियम का कौन सा उत्पाद पैंट बनाने के लिए काम में लिए जाता है बेटा बताईए पैट्रोलियम का कौन सा उत्पाद है पेटॉलियम से ऐसा कौन सा पतर प्राब्त होता है? जिससे घरों में जो आप पैंट देखते हैं, वो बनाया जाता है तो बेटा हो इसका उत्तर है आपका बिटुमेंट तो बिटुमेंट से जो है बच्यों पैंट बना जाता है घर में आप जो कलाई करते हैं, पोतते हैं, पैंट करते हैं, वो बिटुमें से बनते हैं, बिटुमें से बना जाता है, और बिटुमें काय से प्राप्त करते हैं बिटुमेंगे, पैट्रोलियम से प्राप्त करते हैं बिटुमेंगे, अगला प्रशन है काला सोना किसे कहते है तो बच्चो जिस देश के पास petroleum पदार्थ है उसके पास petroleum पदार्थ है उसके पास सोना हो या ना हो सोने के बराबर ही उस देश की value है सवधियर अब देखो पैट्रोलियम पदार्थ है कितना बहला देश है तो इसलिए काला सोना जो है petroleum को कहा जाता अब petrol के रंग आपने देखे होगे बास्तों में जब petroleum पदार्थ जो सोद रूप में होता है पहले जो इसको प्राप्त करते ह हैं तो वो काली कलर का होता है petroleum फिर उसका filtration होता है फिर अलग अलग कलर के चाहँ डीजल हो चाहँ पैट्रोल हो वो आपको दखाई देते हैं लेकिन मूल रूप में जो petroleum पदार्थ है वो काला होता है तो काला सोना क्रिशिक आजाता है petroleum को क्योंकि सोनी के बराबर से कीमत है जिसके पास petroleum पदार्थ है बहुत धनी देश है सोना कहां लगता उसके सामने बन्य जीव है प्राकरतिक संसादन है तो जो बन्य जीव होते हैं वो प्राकरतिक संसादन है वो कैसे हैं वो आपसे पूछा है तो बच्चों यहां देहन दो बन्य जीव बन्य जीव जो होते है बच्चों ये समाप्त होने वाले होते हैं बन में रहने वाले जीव ऐसे कि होँआ पर हिरन हो सकते हैं भालू हो सकते हैं सेर हो सकते हैं ये कैसे समाप्त नहीं होगे ये समाप्त हो जाएंगे कई जन्तों समाप्ती भी हो गए हैं इनको अपन बिलुप्त बोलते हैं, कि बिलुप्त हो चुके हैं, तो बन जीव हैं प्राकरतिक संसान कैसे समाप्त होने वाले, अगला आपको प्रस्ण है कि नैप्थे लिन की गोलियां प्राप्त की जाती हैं, तो नैप्थे लिन की गोलियां जो बच्चो कोल तार से के नेफ्ठलन है कापूर है एंस्हरा इनमे उर्दफलन की क्रिया होती है। जाम उनको गरम करते हैं, तो बचो पहलती नहीं है, सेदे ही जल करके गैस इस्पनाते हैं। ऊर० आसमें के परूज क्रिया इनमें के रिधा में नेफ्धलन एंध्रासेन में तो नेफ्थलिन से बोग वाला प्रशन भी बन जाता है उर्थपातन वाला तो नेफ्थलिन की गोलियां किसे प्राप्त करते हैं खोलतार से प्राप्त करते हैं अगला प्रस्न है उस्मा के शुरोत की रूप में प्रियोग किया जाता है तो उस्मा के शुरोत की रूप में क्या प्राप्त करते हैं और उससे उस्मा बनाते हैं तो बच्चो इसका आंसर जो है कोईला गैस इसका आंसर क्या है कोईला गैस तो कोला गैस का उपयोग उश्मा के शरोत की रूप में करते हैं